स्टार्ट करेंगे Basic Electrical Engineering. डायरेक्ट हम लोग क्वेश्चन से ही स्टार्ट करेंगे, फिर उसके अंदर कंसेप्ट समझेंगे। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है ये वाला। तो इस क्वेश्चन में ये डायग्राम गिवन है और यहाँ पे अपने को कैलकुलेट करना है, calculate equivalent resistance between terminals A and B. Terminal A है ये वाला, टर्मिनल बी है ये वाला। इन दोनों के टर्मिनल्स के बीच में जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होगा उसको कैलकुलेट करना है। अभी इस क्वेश्चन में कुछ स्टेप्स है, चार स्टेप्स में इस क्वेश्चन का आंसर निकलता है। तो सबसे फर्स्ट स्टेप है calculation of number of nodes. इस क्वेश्चन में नोड्स कौन से कौन से, ये डायग्राम में नोड्स कौन से कौन से है। अभी सबसे फर्स्ट क्वेश्चन, नोड्स क्या होता है? नोड्स होता है point at which three branches are connected, उसको नोड बोलते हैं। अभी सबसे फर्स्ट पॉइंट देखते हैं। अभी ये एक पॉइंट है, ये वाला एक पॉइंट है, ये वाला। अभी यहाँ पे कितने ब्रांचेस कनेक्टेड है वो देखना है। सबसे फर्स्ट ब्रांच है ये वाला, टर्मिनल ए वाला एक ब्रांच है, फर्स्ट ब्रांच हुआ। सेकंड ब्रांच है ये फोर ओम का रेजिस्टर है, वो सेकंड ब्रांच हुआ। और थर्ड ब्रांच हुआ ये फाइव ओम का रेजिस्टर है, वो थर्ड ब्रांच हुआ। तो सबसे फर्स्ट पॉइंट ये वाला जो पॉइंट है वो एक नोड है, तो इसको मार्क करेंगे हम लोग नोड नंबर वन। उसके बाद, उसके बाद अपने को फाइंड करना है सेकंड पॉइंट। ये सेकंड वाला जो पॉइंट है वो नोड है क्या नहीं चेक करना है। तो सेकंड पॉइंट में कौन से कौन से ब्रांचेस प्रेजेंट है। सेकंड पॉइंट में फर्स्ट ब्रांच है ये फोर ओम वाली ब्रांच, सेकंड ब्रांच है ये एट ओम वाली ब्रांच, और थर्ड ब्रांच है ये सिक्स ओम रेजिस्टर वाली ब्रांच। तो ये भी जो पॉइंट है वो एक नोड है, तो इसको मार्क करेंगे और इसको नंबर असाइन करेंगे नोड नंबर टू। तो ये है अपना नोड नंबर टू। अभी थर्ड पॉइंट चेक करना है, ये वाला जो पॉइंट है वो नोड है क्या, यहाँ पे कितने ब्रांचेस आ रही है। ये वाला जो पॉइंट है यहाँ पे कितने ब्रांचेस आ रही है। फर्स्ट ब्रांच आ रही है, ये सिक्स ओम वाला रेजिस्टर वाली एक ब्रांच हो गई, ये टू ओम वाला रेजिस्टर की एक और ब्रांच हो गई। इसका मतलब इस पॉइंट पे दो ब्रांचेस कनेक्ट हो रही है, तो ये पॉइंट नोड नहीं है। नोड होने के लिए किसी भी पॉइंट पे तीन ब्रांचेस या तीन से ज़्यादा ब्रांचेस कनेक्ट होनी चाहिए। जैसे इस ब्रांच पे, इस पॉइंट पे तीन से ज़्यादा ब्रांचेस कनेक्टेड थी, तीन ब्रांचेस कनेक्टेड थी, इस पॉइंट पे भी तीन ब्रांचेस कनेक्टेड थी और इस पॉइंट पे दो ब्रांचेस कनेक्टेड है, इसीलिए ये वाला पॉइंट नोड नहीं है। अभी नेक्स्ट वाला पॉइंट, इस वाले पॉइंट को चेक करेंगे। इस पॉइंट पे फर्स्ट ब्रांच है ये टर्मिनल बी वाली ब्रांच, तो ये फर्स्ट ब्रांच हुई। सेकंड ब्रांच है ये टू ओम वाली रेजिस्टर वाली ब्रांच, तो ये सेकंड ब्रांच, और थर्ड ब्रांच हुई ये वाली ब्रांच। तो इस पॉइंट पे नोड है क्योंकि यहाँ पे तीन ब्रांचेस कनेक्ट हो रही है, तो इसको नेम करेंगे ये नोड नंबर थ्री है। नेक्स्ट, अभी इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे कितने ब्रांचेस कनेक्ट हो रही है वो चेक करना है। इस पॉइंट पे सबसे फर्स्ट ब्रांच है ये वाली, सेकंड ब्रांच है ये वाली 8 ओम वाली रेजिस्टर वाली, और थर्ड ब्रांच है ये वाली। तो इस पॉइंट पे तीन ब्रांचेस कनेक्ट हो रही है, इसीलिए ये पॉइंट भी नोड है, तो इसको मार्क करेंगे नोड नंबर 4। ये है अपना नोड नंबर 4। नेक्स्ट ये वाला पॉइंट बचा अभी, इस पॉइंट पे कितने कितनी ब्रांचेस कनेक्ट हो रही है। सबसे फर्स्ट ब्रांच है ये वाली, नेक्स्ट ब्रांच है ये वाली, तो यहाँ पे दो ही ब्रांचेस कनेक्ट हो रही है, तो इसीलिए ये वाला पॉइंट नोड नहीं है। तो इस टोटल डायग्राम में, इस टोटल सर्किट में अपने को चार नोड्स मिले। फर्स्ट ये वाला, सेकंड, थर्ड और ये फोर्थ। नोड क्या होता है? Point at which more than three और three branches are connected. Point at which three और more than three branches are connected is called node. तो यहाँ पे चार नोड्स मिले। तो स्टेप नंबर वन लिखे गए यहाँ पे, तो यहाँ पे लिखते हैं स्टेप नंबर वन। तो ये है अपनी स्टेप नंबर वन। यहाँ पे लिखना होता है number of nodes, calculation of number of nodes. Number of nodes अपने को कितनी मिली? नंबर ऑफ नोड्स मिली अपने को टोटल फोर। तो यहाँ पे लिखे गए number of nodes equal to four. Next step, step number two. Step number two क्या है अपना? स्टेप नंबर टू है calculation of equipotential nodes. Equipotential nodes क्या होता है सबसे फर्स्ट वो देखते हैं। इक्विपोटेंशियल नोड्स का मतलब होता है ऐसे दो नोड्स जिनके बीच में कोई भी रेजिस्टेंस प्रेजेंट नहीं है। इक्विपोटेंशियल नोड्स, इक्विपोटेंशियल नोड्स का मतलब क्या, क्या होता है? ऐसे दो नोड्स जिनके बीच में कोई रेजिस्टेंस प्रेजेंट नहीं है, जैसे कि या फिर जीरो रेजिस्टेंस प्रेजेंट है, जैसे कि नोड नंबर थ्री और नोड नंबर फोर, इनके बीच में रेजिस्टर प्रेजेंट नहीं है कोई भी, इसका मतलब यहाँ पे जीरो रेजिस्टर है। तो ये नोड नंबर थ्री और नोड नंबर फोर ये इक्विपोटेंशियल नोड्स है, और इक्विपोटेंशियल नोड्स को हम लोग हमेशा पेयर में लिखते हैं। तो node number three and four equipotential node है। बाकी हम लोग नोड्स चेक करेंगे। सबसे फर्स्ट चेक करते हैं नोड नंबर वन और टू। नोड नंबर वन और टू के बीच में ये रेजिस्टर प्रेजेंट है, इसीलिए ये इक्विपोटेंशियल नोड नहीं है। नोड नंबर टू एंड थ्री के बीच में ये दो रेजिस्टर प्रेजेंट है और उसकी वैल्यूज भी गिवन है, इसीलिए ये भी इक्विपोटेंशियल नहीं है। Node number two and four, node number two and four के बीच में एट ओम का रेजिस्टर प्रेजेंट है, इसीलिए ये भी नोड, ये दो nodes node number two and four equipotential नहीं है। उसके बाद node number one and node number four, इनके बीच में ये फाइव ओम का रेजिस्टर प्रेजेंट है, इसीलिए ये नोड्स भी इक्विपोटेंशियल नहीं है। तो इक्विपोटेंशियल नोड्स कौन सी है? सिर्फ नोड नंबर थ्री और नोड नंबर फोर, इन दोनों नोड्स के बीच में एक भी रेजिस्टर प्रेजेंट नहीं है, इसका मतलब क्या? जीरो रेजिस्टेंस प्रेजेंट है। तो ये है अपनी इक्विपोटेंशियल नोड्स, उसको लिखेंगे स्टेप नंबर टू में।
स्टेप नंबर टू है अपनी calculation of equipotential nodes. Step number two equipotential nodes लिखना है, तो यहाँ पे लिखेंगे इक्विपोटेंशियल नोड्स। अभी इक्विपोटेंशियल नोड्स कौन सी कौन सी है इस क्वेश्चन में? इक्विपोटेंशियल है नोड नंबर थ्री एंड फोर। इन दोनों नोड्स के बीच में कोई भी रेजिस्टर प्रेजेंट नहीं है और इक्विपोटेंशियल नोड्स को हमेशा हम लोग पेयर में लिखते हैं। तो यहाँ पे node number three and node number four, तो ये एक पेयर हुआ इक्विपोटेंशियल नोड्स का। अभी इसके बाद, इसके बाद क्या करना है अपने को, फिर से ये सर्किट ड्रॉ करना है, सिंप्लीफिकेशन ऑफ सर्किट करना है और ये सर्किट फिर से ड्रॉ करना है। तो नेक्स्ट अभी स्टेप करेंगे हम लोग, इक्विपोटेंशियल नोड्स का स्टेप हो गया। उसके बाद, उसके बाद अपने को सिंप्लीफिकेशन ऑफ सर्किट करना है, थर्ड नंबर स्टेप नंबर थ्री में। ये यहाँ पे लिखेंगे step number three, step number three simplification of circuit, simplification of circuit. अभी सिंप्लीफाई कैसे करना है सर्किट को वो देखते हैं। सबसे फर्स्ट यहाँ पे टर्मिनल ए गिवन है, तो टर्मिनल ए को यहाँ पे हम लोग ड्रॉ करेंगे एक्सट्रीम लेफ्ट साइड में। एक्सट्रीम लेफ्ट साइड में टर्मिनल ए को ड्रॉ करेंगे यहाँ पे, तो ये है अपना टर्मिनल ए, ये है टर्मिनल ए, तो इसको हम लोग ने ड्रॉ किया। टर्मिनल ए को नोड नंबर वन कनेक्टेड है, तो उसको ड्रॉ करेंगे। टर्मिनल ए को नोड नंबर वन कनेक्टेड है, तो यहाँ पे लिखेंगे नोड नंबर वन। और उसके बाद अभी और एक्सट्रीम राइट साइड में, एक्सट्रीम राइट साइड में हम लोग ड्रॉ करेंगे ये टर्मिनल बी वाला टर्मिनल ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे ड्रॉ करते हैं टर्मिनल बी, तो ये है अपना टर्मिनल बी और ये है इसका टर्मिनल बी। यहाँ पे टर्मिनल बी को कौन सी नोड कनेक्टेड है, नोड नंबर थ्री कनेक्टेड है, और नोड नंबर थ्री और फोर इक्विपोटेंशियल नोड है। तो इसका मतलब क्या, इक्विपोटेंशियल का मतलब इन दोनों के लिए एक ही नोड आएगा। तो यहाँ पे नोड ड्रॉ करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे थ्री कॉमा फोर। ये टर्मिनल बी को नोड नंबर थ्री कनेक्टेड है, तो यहाँ पे टर्मिनल बी को नोड नंबर थ्री कनेक्ट किया और टर्मिनल और नोड जो थ्री है वो फोर के साथ इक्विपोटेंशियल नोड है, इसीलिए इन दोनों नोड्स के लिए ये सिंगल नोड ड्रॉ किया और इसको नेम किया वन थ्री कॉमा फोर। अभी टोटल फोर नोड्स है, उसमें से वन थ्री और फोर यहाँ पे हम लोग ने ड्रॉ किया। अभी बचा क्या है, नोड नंबर टू बचा है, तो उसको यहाँ पे ड्रॉ करेंगे बीच में।
नोड नंबर टू यहाँ पे बचा है, तो इसको ड्रॉ करेंगे यहाँ पे बीच में। तो हम लोग ने चारों नोड्स ड्रॉ कर ली। अभी ये रेजिस्टर्स ड्रॉ करना है। नोड नंबर वन और नोड नंबर टू, ये है नोड नंबर वन और नोड नंबर टू के बीच में कौन सा रेजिस्टर प्रेजेंट है। नोड नंबर वन और नोड नंबर टू के बीच में फोर ओम का रेजिस्टर प्रेजेंट है, तो सबसे फर्स्ट इसको ड्रॉ करेंगे। नोड नंबर वन और नोड नंबर टू के बीच में फोर ओम का रेजिस्टर ये वाला, तो यहाँ पे नेम करेंगे इसको फोर ओम का रेजिस्टर। ये हम लोग ने ड्रॉ किया। उसके बाद नोड नंबर टू और नोड नंबर थ्री, इसके बीच में दो रेजिस्टर प्रेजेंट है, सिक्स ओम का और टू ओम का रेजिस्टर, तो इसको ड्रॉ करेंगे नोड नंबर टू और थ्री के बीच में। ये नोड नंबर टू, ये नोड नंबर थ्री, ये वाला नोड नंबर टू, यहाँ पे नोड नंबर थ्री, तो यहाँ पे ड्रॉ करेंगे, दो रेजिस्टर ड्रॉ करेंगे। यह है फर्स्ट रेजिस्टर और यह है सेकंड रेजिस्टर, नोड नंबर टू और थ्री के बीच में। फर्स्ट वाला रेजिस्टर है सिक्स ओम का, तो यहाँ पे इसकी वैल्यू लिखेंगे सिक्स ओम। सेकंड वाला रेजिस्टर है टू ओम का, तो इसकी वैल्यू लिखेंगे टू ओम। और ये जो दो रेजिस्टर है वो दो रेजिस्टर सीरीज में कनेक्टेड है। क्यों सीरीज में कनेक्टेड है? क्योंकि इन दोनों का जो करंट होगा, जो करंट सेम होगा, तो इसमें से जो करंट पास हो रहा है वही करंट इसमें से पास हो रहा है। और इन दोनों रेजिस्टर के बीच में कोई भी लाइन ड्रॉ नहीं है, कोई भी वायर नहीं है, तो ये दो रेजिस्टर सीरीज में कनेक्टेड है। तो सीरीज कनेक्शन को कैसे सॉल्व करते हैं, सीरीज कनेक्शन को ऐड करके सॉल्व करते हैं, वो हम लोग देखेंगे अभी बाद में। उसके बाद नोड नंबर थ्री और फोर वो हम लोग ने ड्रॉ की, इक्विपोटेंशियल नोड ही हम लोग ने ड्रॉ की, नोड नंबर थ्री और फोर। इसके बाद नोड नंबर वन और नोड नंबर फोर या फिर नोड नंबर फोर और नोड नंबर वन के बीच में फाइव ओम का रेजिस्टर प्रेजेंट है, तो उसको ड्रॉ करेंगे। यह है नोड नंबर फोर और यह है नोड नंबर वन, तो इन दोनों के बीच में यहाँ पे एक फाइव ओम का रेजिस्टर प्रेजेंट है, तो इसको ड्रॉ करेंगे। तो ये है अपना फाइव ओम का रेजिस्टर, तो यहाँ पे ड्रॉ करेंगे इसको फाइव ओम का रेजिस्टर। अभी चेक करना है अपने को, जो अपने को गिवन क्वेश्चन में नोट्स थी और जो हम लोग ने ड्रॉ की वो इक्वल है क्या नहीं। One two three four five, five resistor present थे और यहाँ पे one two three four, four resistor present है। तो अभी बचा अपना ये वाला रेजिस्टर एक बचा है नोड नंबर टू और नोड नंबर फोर के बीच में। नोड नंबर टू है ये वाला और नोड नंबर फोर है ये वाला, इन दोनों के बीच में ये रेजिस्टर है एट ओम का, तो इसको ड्रॉ करेंगे। ये है टू ओम, ये है नोड नंबर टू और यहाँ पे रेजिस्टर ड्रॉ करेंगे एक, नोड नंबर टू और नोड नंबर फोर के बीच में।
नोड नंबर टू से नोड नंबर फोर तक एक रेजिस्टर ड्रॉ किया, एट ओम का ये रेजिस्टर। अभी अभी कैलकुलेट करना है अपने को, ये जो गिवन डायग्राम है इसमें कितने रेजिस्टर्स प्रेजेंट है, वन टू थ्री फोर फाइव, और हम लोग ने जो सिंप्लीफाई किया है उसमें कितने रजिस्टर प्रेजेंट है, वन टू थ्री फोर और फाइव। और यहाँ पे जितने रजिस्टर है उतने ही रजिस्टर यहाँ पे होने चाहिए, तो हम लोग ने सारे रजिस्टर को कंसिडर किया है। अभी स्टेप नंबर फोर हम लोग परफॉर्म करेंगे सिंप्लीफिकेशन ऑफ सर्किट को। इस सर्किट को अभी सिंप्लीफाई करना है। सिंप्लीफाई करने के करने का मतलब है सीरीज और पैरेलल के सर्किट के रूल्स अप्लाई करना है। तो यहाँ पे स्टेप नंबर फोर करेंगे। स्टेप नंबर फोर यहाँ पे करते हैं, simplification of circuit. Step number four, step number four simplification of circuit. Series और पैरेलल सर्किट यूज करके, सीरीज और parallel circuit reduction rule use करके सिंप्लीफाई करना है सर्किट को। तो यहाँ पे लिखेंगे series, series and parallel circuit rules. अभी कैसे करना है, सबसे फर्स्ट टर्मिनल ए ड्रॉ करेंगे, ये वाला जो टर्मिनल है तो यहाँ पे ड्रॉ करेंगे ये टर्मिनल ए, और यहाँ पे नेम करेंगे इसको टर्मिनल ए। उसके बाद ये फोर ओम का रेजिस्टर एज इट इज आएगा। सिंप्लीफाई करते टाइम अपने को यहाँ पे सबसे फर्स्ट क्या दिख रहा है, ये जो सिक्स ओम और ये टू ओम का रेजिस्टर है, ये दोनों रेजिस्टर सीरीज में कनेक्टेड है। सीरीज में कनेक्टेड क्यों है? क्योंकि इन दोनों रेजिस्टर के बीच में, इन दो रेजिस्टर में सिंगल करंट फ्लो हो रहा है। यहाँ से जो करंट फ्लो होगा वही यही रेजिस्टर में फ्लो होगा, और इन दो रेजिस्टर के बीच में कोई भी वायर प्रेजेंट नहीं है। जैसे इन दो रेजिस्टर के बीच में ये वायर कनेक्टेड है तो ये सीरीज कनेक्शन नहीं है। सीरीज कनेक्शन का मतलब एक के बाद दूसरा, तो यहाँ पे फर्स्ट है, एक के बाद ये दूसरा एलिमेंट कनेक्टेड है, फर्स्ट रजिस्टर के बाद दूसरा एलिमेंट, दूसरा रजिस्टर कनेक्ट है, तो यहाँ पे सीरीज कनेक्शन है। और इन दोनों रजिस्टर के बीच में कोई भी वायर, कोई भी लाइन ड्रॉ नहीं है, इसीलिए ये सीरीज कनेक्टेड है। सीरीज कनेक्टेड में हमेशा रजिस्टर ऐड होते हैं, तो उन रजिस्टर को हम लोग ऐड करेंगे। सबसे फर्स्ट ये फोर ओम का रजिस्टर यहाँ पे ड्रॉ करेंगे, यहाँ पे आएगा node number one, node number one आएगा ये वाला नोड नंबर वन। उसके बाद ये फोर ओम का रजिस्टर आएगा, तो ये वाला रजिस्टर यहाँ पे ड्रॉ करेंगे, तो ये है फोर ओम का रजिस्टर।
फोर ओम का रेजिस्टर। उसके बाद नोड नंबर टू और इस नोड के बीच में ये दो रेजिस्टर है जो कि सीरीज कनेक्टेड है, six plus two eight ohm होगा। तो यहाँ पे लिखेंगे एक रेजिस्टर ड्रॉ करेंगे। इन दो रेजिस्टर को हम लोग सिंगल रेजिस्टर से रिप्लेस करेंगे एट ओम के रेजिस्टर से। तो यहाँ पे एक रेजिस्टर ड्रॉ करेंगे जिसकी वैल्यू है एट ओम। एट ओम का रेजिस्टर है ये, और ये है नोड नंबर टू यहाँ पे। तो यहाँ पे आएगा node number two, node number two ये है, और यहाँ पे है नोड नंबर थ्री एंड फोर। तो यहाँ पे आएगा node number three comma four, three comma four. और उसके बाद है टर्मिनल बी, उसके बाद है ये वाला टर्मिनल और उसका नेम है बी। ये दो रेजिस्टर को हम लोग ने सिंप्लीफाई किया सर्किट के रूल्स यूज करके, सीरीज सर्किट के सिक्स प्लस टू एट, तो यहाँ पे एट ओम हुआ। अभी बचा है ये वाले टू, यहाँ पे जो अभी रिमेनिंग रेजिस्टर है वो हम लोग ड्रॉ करेंगे। टू और थ्री के बीच में जो रेजिस्टर है तो उसको ड्रॉ करेंगे। तो ये है रेजिस्टर इसका, और इसकी वैल्यू कितनी है, इसकी वैल्यू है एट ओम। तो यहाँ पे ड्रॉ करेंगे एट ओम, एट ओम। उसके बाद ये वाला रजिस्टर बचा ड्रॉ करना, तो इस वाले रजिस्टर को ड्रॉ करेंगे। ये नोड नंबर वन, तो यहाँ से एक रजिस्टर लिया, ये वाला रजिस्टर, और इसको कनेक्ट किया, यहाँ पे कनेक्ट किया। इसकी वैल्यू है फाइव ओम, फाइव ओम की वैल्यू। अभी ये जो दो रेजिस्टर है वो पैरेलल में कनेक्टेड है। क्यों ये पैरेलल में कनेक्टेड है? क्योंकि इन दोनों में से जो करंट फ्लो होगा वो डिफरेंट करंट होगा, क्योंकि यहाँ पे यहाँ से करंट आ रहा है और यहाँ से अलग ब्रांच में जा रहा है और इसमें अलग ब्रांच में जा रहा है। तो यहाँ ऐसे जो कनेक्शन है तो इसको बोलते हैं पैरेलल कनेक्शन। और पैरेलल कनेक्शन को अभी अपने को सॉल्व करना है। एट ओम का पैरेलल कनेक्शन है और यहाँ पे एट ओम का पैरेलल कनेक्शन है। पैरेलल कनेक्शन को कैसे सॉल्व करते हैं वो देखते हैं, मल्टीप्लिकेशन अपॉन एडिशन करते हैं। तो अभी यहाँ पे लिखे गए therefore eight ohm and eight ohm, ये वाला एट ओम और ये वाला एट ओम दोनों पैरेलल में कनेक्टेड है। Eight ohm and eight ohm are connected in parallel, ये लिखेंगे कनेक्टेड इन पैरेलल। तो यहाँ पे इसका कैलकुलेशन तो ऐसे लिखते हैं eight parallel eight, eight ohm parallel eight ohm, Equal to multiplication upon addition आता है, eight into eight, eight into eight upon eight plus eight. तो इसका आंसर कितना आएगा, eight into eight sixty four divide by eight plus eight sixteen, sixty four divide by sixteen. तो इसका आंसर आता है फोर ओम। इसका मतलब क्या, इन दो रेजिस्टर को, इन दो रेजिस्टर जो पैरेलल में कनेक्टेड है, इन दो रेजिस्टर को हम लोग रिप्लेस करेंगे सिंगल रेजिस्टर से, और वो रेजिस्टर होगा फोर ओम का एक रेजिस्टर होगा जिसको हम लोग रिप्लेस करेंगे ये दो रेजिस्टर से। तो यहाँ पे ड्रॉ करेंगे, ये है अपना टर्मिनल ए, ये है टर्मिनल ए। सबसे फर्स्ट आएगा ये फोर ओम का रेजिस्टर, तो ये है अपना फोर ओम का रेजिस्टर, तो इसको लिखेंगे फोर ओम। उसके बाद ये दो रेजिस्टर को हम लोग रिप्लेस कर रहे हैं सिंगल रेजिस्टर से, फोर ओम के रेजिस्टर से, क्योंकि ये पैरेलल में कनेक्टेड है और पैरेलल को ऐसे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे ड्रॉ करेंगे एक और रेजिस्टर, ये रेजिस्टर, और ये वाला है टर्मिनल बी, और इस रेजिस्टर की वैल्यू है ये वाली फोर ओम की वैल्यू फोर ओम। और उसके बाद अभी ये नीचे वाला रेजिस्टर बचा है, उसके बाद इसको ड्रॉ करेंगे तो ये नीचे वाला रेजिस्टर है फाइव ओम का रेजिस्टर, और ये यहाँ पे कनेक्टेड है, तो इसको ड्रॉ करेंगे फाइव ओम का ये रेजिस्टर। अभी नेक्स्ट स्टेप में इसको सिंप्लीफाई करना है। मतलब अब सिंप्लीफाई करने का मतलब क्या होता है, इन दो टर्मिनल के बीच में एक सिंगल रेजिस्टर ही प्रेजेंट होना चाहिए, उसको बोलते हैं equivalent resistance between terminals A and B. अभी यहाँ पे तीन रेजिस्टर प्रेजेंट है, अपने को सिंगल रेजिस्टर ही चाहिए, तो ये दो रेजिस्टर चेक करते हैं अभी, ये फोर ओम वाला रेजिस्टर और ये वाला फोर ओम वाला रेजिस्टर, ये दोनों कैसे कनेक्टेड है, ये सीरीज में कनेक्टेड है, क्योंकि इन दोनों के रेजिस्टर के बीच में कोई भी लाइन नहीं है, इसीलिए ये रेजिस्टर सीरीज में कनेक्टेड है। तो यहाँ पे four ohm plus four ohm series में कनेक्शन होता है तो ऐड होता है, तो ये four ohm plus four ohm eight ohm होगा। तो इसको ड्रॉ करेंगे अभी, यहाँ पे ड्रॉ करते हैं या फिर यहाँ पे ड्रॉ करते हैं। यहाँ पे सबसे फर्स्ट ड्रॉ करेंगे ये वाला टर्मिनल ए, टर्मिनल ए, और इन दो सीरीज में कनेक्टेड रेजिस्टर है, इसको सिंगल रेजिस्टर से रिप्लेस करेंगे। सिंगल रेजिस्टर है अपना फोर प्लस फोर एट ओम का रेजिस्टर, तो यहाँ पे ड्रॉ करेंगे एक एट ओम का रेजिस्टर, एट ओम का रेजिस्टर है ये वाला।
और यहाँ पे है टर्मिनल बी। और नीचे वाला, नीचे वाला कौन सा है? ये वाला है नीचे वाला। नीचे वाला रेजिस्टर है 5 ओम का रेजिस्टर, 5 ओम का रेजिस्टर है ये वाला। अभी ये 5 ओम का रेजिस्टर कैसे कनेक्टेड है? 5 ओम का रेजिस्टर ये पैरेलल में कनेक्टेड है, क्योंकि ये दोनों पैरेलली कनेक्टेड है, एक के नीचे एक है और इन दोनों का जो करंट है वो अलग-अलग है। फर्स्ट इस ब्रांच में से करंट आएगा, एक, एक करंट यहाँ पे जा रहा है और दूसरा करंट यहाँ पे जाएगा, तो इसीलिए ये जो दो रेजिस्टर है वो पैरेलल में कनेक्टेड है। और पैरेलल कनेक्शन को कैसे सॉल्व करते हैं? ऐसे सॉल्व करते हैं पैरेलल कनेक्शन। तो पा-, इसको सॉल्व करेंगे और इस दो रेजिस्टर को, दो पैरेलली कनेक्टेड रेजिस्टर को सिंगल रेजिस्टर से रिप्लेस करेंगे। तो यहाँ पे फाइनल आंसर लिखेंगे, यह है अपना टर्मिनल ए और ये सिंगल रेजिस्टर और यहाँ पे है टर्मिनल बी। ये रेजिस्टर की वैल्यू कितनी होगी, तो इसको अभी कैलकुलेट करना है, 8 पैरेलल टू 5, तो उसको यहाँ पे हम लोग कैलकुलेट करेंगे, 8 ओम पैरेलल टू 5 ओम। तो इसका आंसर कितना आएगा, ऐसे ही सॉल्व करना है, मल्टीप्लिकेशन अपॉन एडिशन, या फिर इसको कैल्सी में भी सॉल्व कर सकते हैं। तो इसका आंसर आएगा 8 इंटू फाइव अपॉन एट प्लस फाइव। इसका जो आंसर आएगा एट फाइव का कितना होता है, एट फाइव ज़ा forty, forty upon eight plus five thirteen, forty upon thirteen. तो कैलकुलेटर में जब भी हम लोग पुट करेंगे डेसिमल में, इसका आंसर आएगा 3.07 इक्वल टू 3.07 ओम। इसका आंसर, ये किसका आंसर है, resistance of terminal A and B. तो ये है अपना फाइनल आंसर, ऐसे बॉक्स करके लिखना होता है। Re-, resistance of terminal A and B है 3.07 ओम, तो यहाँ पे भी इसकी वैल्यू लिखेंगे 3.07 ओम। तो ये है अपना कंप्लीट सोल्यूशन। फाइनल आंसर को ऐसे बॉक्स करके लिखना होता है। और ये जो सर्किट था जिसमें पाँच, एक दो तीन चार पाँच रेजिस्टर प्रेजेंट है, उसको हम लोग ने सिंगल रेजिस्टर से रिप्लेस किया 3.07 ओम वाले। तो ये जो 5 रेजिस्टर है उसका इक्विवेलेंट है ये सिंगल रेजिस्टर 3.07 ओम का। क्वेश्चन है अपना, ये वाला क्वेश्चन है। अभी इस क्वेश्चन में करंट आई फाइंड करना है। ये जो क्वेश्चन है current I in the circuit, तो ये वाला करंट फाइंड करना है। तो सबसे फर्स्ट स्टार्ट करेंगे इस क्वेश्चन को नोड्स मार्क करके स्टार्ट करेंगे। अभी फर्स्ट पॉइंट जो है ये वाला पॉइंट है, ये वाले पॉइंट में नोड्स प्रेजेंट है क्या नहीं, ये वाला पॉइंट नोड है क्या नहीं। नोड का मतलब क्या होता है? Point at which more than three branches are connected और three branches are connected. Point at which three और more than three branches are connected, इसको बोलते हैं नोड। अभी ये वाला जो पॉइंट है इसमें कितने ब्रांचेस कनेक्टेड है? इस पॉइंट पे ये वाली ब्रांच कनेक्ट है और ये वाली ब्रांच कनेक्टेड है, सिर्फ यहाँ पे दो ब्रांचेस कनेक्टेड है, इसका मतलब ये वाला पॉइंट नोड नहीं है। नेक्स्ट ये वाला पॉइंट, ये वाला जो पॉइंट है इस पॉइंट पे कितनी ब्रांचेस कनेक्टेड है? ये वाली है फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और ये फिफ्थ। फिफ्थ फाइव ब्रांचेस कनेक्टेड है, तो ये वाला पॉइंट नोड है क्योंकि यहाँ पे थ्री और थ्री मोर देन थ्री है, कम से कम थ्री होनी चाहिए और थ्री से कितना भी ज़्यादा चलेगा। तो इस वाले पॉइंट पे फाइव ब्रांचेस कनेक्टेड है, तो ये वाला पॉइंट नोड है, तो इसको मार्क करेंगे नोड नंबर वन। ये वाला है नोड नंबर वन। उसके बाद ये वाला पॉइंट, इस वाले पॉइंट पे कितने ब्रांचेस कनेक्टेड है? यहाँ से एक वन और यहाँ से दो, सिर्फ दो ही ब्रांचेस कनेक्टेड है, तो ये वाला पॉइंट है वो नोड नहीं है। उसके बाद ये वाला पॉइंट, ये वाला जो पॉइंट है इस पॉइंट पे कितने ब्रांचेस कनेक्टेड है? फर्स्ट यहाँ से, सेकंड ये वाला, थर्ड ये, फोर्थ ये, इसका मतलब चार ब्रांचेस कनेक्टेड है जो कि थ्री और मोर देन थ्री है, तो इसीलिए ये पॉइंट नोड है और इसको मार्क करेंगे नोड नंबर टू, इसको मार्क करेंगे नोड नंबर टू। नेक्स्ट ये वाला पॉइंट, यहाँ पे दो ही ब्रांचेस कनेक्टेड है, एक और ये दो, ये वाला पॉइंट नोड नहीं है इसीलिए क्योंकि दो ब्रांचेस कनेक्टेड है। नेक्स्ट पॉइंट है ये वाला, इस वाले पॉइंट पे कितने ब्रांचेस कनेक्टेड है? ये वाला जो पॉइंट है यहाँ पे है one two three four, more than three, more three और मोर देन थ्री है, चार ब्रांचेस है, इसका मतलब ये वाला पॉइंट नोड है, तो इसको मार्क करेंगे नोड नंबर थ्री, ये है नोड नंबर थ्री। नेक्स्ट है ये वाला पॉइंट, इस वाले पॉइंट पे कितने ब्रांचेस कनेक्टेड है? यहाँ पे है वन, ये वाला टू और ये वाला थ्री, तो यहाँ पे थ्री ब्रांचेस कनेक्टेड है, इसका मतलब ये वाला जो पॉइंट है वो नोड है, तो इसको मार्क करेंगे नोड नंबर फोर, ये है नोड नंबर फोर। तो स्टेप नंबर वन क्या था अपना? Calculation of number of nodes, तो यहाँ पे लिखेंगे number of nodes, step one, step one लिखेंगे यहाँ पे number of nodes. Number of nodes कितना मिला यहाँ पे अपने को? नंबर ऑफ नोड्स मिला फोर नोड्स मिला टोटल। अभी स्टेप नंबर टू में इक्विपोटेंशियल नोड कैलकुलेट करना होता है। Step number two, step number two में इक्विपोटेंशियल नोड्स, इक्विपोटेंशियल नोड्स, अभी इस सर्किट में इक्विपोटेंशियल नोड्स कितने हैं? इक्विपोटेंशियल नोड्स का मतलब क्या होता है? दो नोड्स के बीच में कोई भी रेजिस्टर प्रेजेंट नहीं होना चाहिए, तो उस नोड्स को हम लोग इक्विपोटेंशियल नोड्स बोलते हैं। अभी चेक करते हैं इस सर्किट में, इस सर्किट में कोई भी इक्विपोटेंशियल नोड्स है क्या नहीं चेक करते हैं। यह है नोड नंबर वन और यह है नोड नंबर टू, इन दोनों के बीच में रेजिस्टर प्रेजेंट है, इसका मतलब ये इक्विपोटेंशियल नहीं है। यह है नोड नंबर वन और यह है नोड नंबर फोर, इसके बीच में भी रेजिस्टर प्रेजेंट है, ये भी इक्विपोटेंशियल नहीं है। नोड नंबर वन और नोड नंबर थ्री, इसके बीच में भी रेजिस्टर प्रेजेंट है, तो ये भी नहीं है। नोड नंबर टू और नोड नंबर थ्री, इसके बीच में भी इक्विपोटेंशियल नोड नहीं है क्योंकि यहाँ पे रेजिस्टर प्रेजेंट है। फिर ये नोड नंबर थ्री और नोड नंबर फोर, यहाँ पे भी रेजिस्टर प्रेजेंट है, इसका मतलब इस सर्किट में इक्विपोटेंशियल नोड एक भी नहीं है। स्टेप नंबर थ्री, इसके बाद स्टेप नंबर थ्री क्या होता है? सिंप्लीफिकेशन ऑफ सर्किट, और वो भी इसमें करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि यहाँ पे इक्विपोटेंशियल नहीं है। अभी डायरेक्ट सर्किट को रिड्यूस करते हैं। अभी स्टेप नंबर फोर क्या है? Series parallel circuit rules apply करना। तो यहाँ पे जो दो रेजिस्टर है, ये दो रेजिस्टर कैसे कनेक्टेड है? ये टू ओम वाला रेजिस्टर और ये वाला टू ओम वाला रेजिस्टर, ये वाला डायरेक्ट कनेक्टेड है, मतलब एक के बाद दूसरा। इसका मतलब क्या, इन दोनों के बीच में कोई भी लाइन नहीं है, कोई भी वायर कनेक्टेड नहीं है। इसका मतलब ये जो दो रेजिस्टर है वो सीरीज में कनेक्टेड है। सीरीज कनेक्शन में क्या होता है, रेजिस्टर की वैल्यू ऐड होती है। ये टू प्लस टू फोर हुआ, तो ये दो रेजिस्टर को रिप्लेस करके हम लोग एक सिंगल रेजिस्टर ड्रॉ करेंगे जिसकी वैल्यू होगी फोर ओम, क्योंकि ये दो रेजिस्टर सीरीज में कनेक्टेड है। और सीरीज कनेक्शन का मतलब क्या होता है? सीरीज कनेक्शन का मतलब सिंगल करंट पास होता है। यहाँ से जो करंट पास हो रहा है वही करंट यहाँ से पास हो रहा है, बीच में कहीं भी, भी करंट डिवाइड नहीं हो रहा है क्योंकि बीच में कहीं भी कोई वायर कनेक्टेड नहीं है। तो ये है सीरीज कनेक्शन। तो इन दो रेजिस्टर को अभी हम लोग रिप्लेस करेंगे, ये दो रेजिस्टर को रिप्लेस करेंगे और सिंगल रेजिस्टर ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे ये जो दो रेजिस्टर है इसको रिप्लेस करेंगे और सिंगल रेजिस्टर यहाँ पे ड्रॉ करेंगे फोर ओम का। तो ये है अपना फोर ओम का रेजिस्टर, फोर ओम का रेजिस्टर ड्रॉ किया। उसके बाद यहाँ पे भी, यहाँ पे भी दो जो दो रेजिस्टर है टू ओम का और वन ओम का, वो कैसे कनेक्टेड है? सीरीज में कनेक्टेड है, डायरेक्ट कनेक्टेड है, बीच में कोई वायर नहीं है। इसका मतलब ये भी सीरीज कनेक्टेड है, सीरीज में ऐड हो गए, ये टू प्लस वन थ्री होगा। इसका मतलब ये दो रजिस्टर को रिप्लेस करेंगे एक सिंगल रजिस्टर से जिसकी वैल्यू होगी थ्री। थ्री क्यों होगी? टू प्लस वन थ्री होता है इसलिए थ्री होगी। सीरीज कनेक्शन है, रजिस्टर्स ऐड होते हैं, तो इसको रिप्लेस करेंगे अभी, ये दो रजिस्टर को रिप्लेस करेंगे सिंगल रजिस्टर से। सिंगल रजिस्टर यहाँ पे ड्रॉ करते हैं, और वो सिंगल रेजिस्टर की वैल्यू कितनी होगी? सिंगल रेजिस्टर की वैल्यू होगी थ्री ओम, थ्री ओम इसकी वैल्यू होगी। नेक्स्ट, नेक्स्ट अभी सीरीज कनेक्शन कर सकते हैं क्या कहीं पे? हम लोग देख सकते हैं अभी सीरीज कनेक्शन कोई भी रेजिस्टर में प्रेजेंट नहीं है, लेकिन यहाँ पे अभी पैरेलल कनेक्शन कर सकते हैं। पैरेलल कनेक्शन कैसे करेंगे? ये दो रेजिस्टर पैरेलली कनेक्टेड है, एक के नीचे एक है, या फिर इन दोनों रेजिस्टर का जो करंट है वो अलग-अलग करंट है। करंट यहाँ से आ रहा है, यहाँ पे एक दूसरा करंट जा रहा है और इसमें दूसरा करंट जा रहा है। करंट अलग-अलग है, इसका मतलब ये दोनों रेजिस्टर पैरेलल में कनेक्टेड है। और पैरेलल कनेक्शन कैसे करते हैं? मल्टीप्लिकेशन अपॉन एडिशन। लेकिन ये एक स्पेशल केस है, कैसे? क्योंकि ये अच्छी वाली केस है, क्योंकि दोनों रेजिस्टर की वैल्यू सेम है। यहाँ पे पैरेलल कनेक्शन है और दोनों रेजिस्टर की वैल्यू सेम है। जब भी दोनों रेजिस्टर की वैल्यू सेम होती है तो हम जो रेजिस्टर की वैल्यू है उसको डिवाइड बाय टू करते हैं। तो यहाँ पे फोर ओम फोर ओम है, इसका जो पैरेलल कनेक्शन आएगा वो कितना आएगा? टू ओम का आएगा। और हम लोग ऐसे भी सॉल्व करके देख सकते हैं, four into multiplication upon addition होता है, फोर इंटू फोर सिक्सटीन होता है, divide by four plus four sixteen upon eight, तो वो कितना हुआ? टू ओम हुआ। तो ये जो पैरेलल कनेक्शन में दो रेजिस्टर है उसको हम लोग सिंगल रेजिस्टर से रिप्लेस करेंगे टू ओम वाले रेजिस्टर के साथ। तो इसको रिप्लेस करते हैं अभी, तो इस रेजिस्टर को मिटा देते हैं अभी, इस रेजिस्टर को मिटा देते हैं और एक सिंगल रेजिस्टर यही वाला रहेगा और उसकी वैल्यू कितनी होगी? टू ओम उसकी वैल्यू होगी। तो इसको इरेज करते हैं, तो इसकी जो वैल्यू होगी वो टू ओम इतनी वैल्यू है, और यहाँ से ये भी हट जाएगा। नेक्स्ट, अभी ये जो दो रेजिस्टर कनेक्टेड है ये भी पैरेलल में कनेक्टेड है, क्योंकि करंट यहाँ से आएगा, करंट इसमें डिवाइड हो रहा है, करंट इसमें भी डिवाइड हो रहा है, इसका मतलब ये दोनों भी पैरेलल में कनेक्टेड है। पैरेलल में थ्री ओम थ्री ओम भी पैरेलल में कनेक्टेड है और दोनों की वैल्यू सेम है, इसका मतलब रेजिस्टर की वैल्यू को डिवाइड बाय टू करना होता है, दो रेजिस्टर है इसलिए। अगर यहाँ पे तीन रेजिस्टर सेम वैल्यू के होते तो डिवाइड बाय थ्री करते थे, लेकिन यहाँ पे दो रेजिस्टर है, दोनों की सेम वैल्यू है, three ohm three ohm, three ohm divide by two कितना होता है? वन पॉइंट फाइव ओम। तो यहाँ पे इस रेजिस्टर को, ये दोनों रेजिस्टर को रिप्लेस करके एक सिंगल रेजिस्टर आएगा जिसकी वैल्यू होगी वन पॉइंट फाइव ओम। तो ये वाला रेजिस्टर इरेज करते हैं अभी, ये वाला रेजिस्टर अपने को दो रेजिस्टर को सिंगल रेजिस्टर से रिप्लेस करना है, और ये जो रेजिस्टर है, जो एक रेजिस्टर बचा, मतलब दो रेजिस्टर को सिंगल रेजिस्टर में कन्वर्ट किया, उसकी वैल्यू कितनी होगी? वन पॉइंट फाइव ओम। इस रेजिस्टर की वैल्यू होगी वन पॉइंट फाइव ओम।
1.5 ओम का ये रेजिस्टर हुआ। अभी लेकिन ये जो अभी बचा, अभी ये नोड है क्या, लेकिन यहाँ पे एक कनेक्शन है, यहाँ पे एक ब्रांच है और यहाँ पे दूसरी ब्रांच। तो ये वाला जो पॉइंट है अभी नोड नहीं है, अभी ये नॉर्मल पॉइंट बना, अभी ये नोड नहीं है। और अभी ये वाला कैसे कनेक्शन है, अभी ये 2 ओम का रेजिस्टर है और यहाँ पे 1.5 ओम का रेजिस्टर है, और यहाँ पे करंट यहाँ से आएगा इस ब्रांच में, इस रेजिस्टर में जो करंट है वही करंट यहाँ से पास होगा। इसका मतलब क्या, ये जो दो रेजिस्टर है वो सीरीज कनेक्शन में है, ये जो दो रेजिस्टर है वो सीरीज कनेक्शन में है। सीरीज कनेक्शन में क्या होता है, ऐड होता है, ये 2 प्लस 1.5 आएगा। तो ये दो रेजिस्टर को रिप्लेस करेंगे सिंगल रेजिस्टर से, जिसकी वैल्यू होगी 3.5, 2 प्लस 1.5, क्योंकि ये सीरीज रेजिस्टर है। तो इसको इरेज करेंगे अभी, इसको इरेज करेंगे और सिंगल रेजिस्टर से रिप्लेस करेंगे। सिंगल रेजिस्टर की वैल्यू क्या होगी, 2 प्लस 1.5, 3.5। तो यहाँ पे एक, एक रेजिस्टर ड्रॉ करते हैं, एक रेजिस्टर, और इसकी वैल्यू क्या होगी, 3.5 ओम। तो यहाँ पे इसकी वैल्यू लिखते हैं 3.5 ओम। अभी नेक्स्ट, नेक्स्ट अभी इस सर्किट को सॉल्व करना है। अभी ये दोनों रेजिस्टर कैसे कनेक्टेड है, ये दोनों जो रेजिस्टर है वो पैरेलल में कनेक्टेड है। क्यों पैरेलल में? क्योंकि यहाँ पे जो करंट है दोनों रेजिस्टर में आ रहा है वो अलग-अलग है। करंट यहाँ से आ रहा है, करंट यहाँ पे भी जा रहा है और यहाँ पे भी करंट डिवाइड हो रहा है। तो दोनों रेजिस्टर का करंट अलग-अलग है। इसका मतलब ये रेजिस्टर पैरेलल में कनेक्टेड है, पैरेलल में कनेक्टेड है। इसका मतलब क्या हुआ, अपने को यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन ऑफ एडिशन वाला ही फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, क्योंकि दोनों रेजिस्टर की वैल्यू अलग-अलग है। तो यहाँ पे फॉर्मूला लिखते हैं वो वाला मल्टीप्लिकेशन ऑफ एडिशन वाला। तो क्या आएगा, ये हम लोग कर रहे हैं 2 ओम और 3.5 ओम के लिए, 2 ओम पैरेलल टू 3.5 ओम, इसके लिए कर ले। तो multiplication upon addition, 2 into 3.5 divide by 2 plus 3.5। जब हम लोग इसको कैल्सी में पुट करेंगे तो इसका आंसर आएगा 1.27 ओम। इसका मतलब क्या, ये दोनों रेजिस्टर को सिंगल रेजिस्टर से रिप्लेस करेंगे जिसकी वैल्यू होगी 1.27 ओम। तो उसको रिप्लेस करते हैं, अभी इस रेजिस्टर को इरेज करते हैं, ये वाले रेजिस्टर को इरेज करते हैं और इसकी वैल्यू कितनी होगी अभी? 1.27 ओम। ये जो ये जो रजिस्टर है इसकी वैल्यू होगी 1.27 ओम, तो उसको यहाँ पे लिखते हैं 1.27 ओम, ये इसकी वैल्यू है। अभी ये वाला जो पॉइंट है वो नोड है क्या? ये नोड नहीं है क्योंकि यहाँ पे दो ही ब्रांचेस कनेक्टेड है, एक ये वाली और एक ये वाली, तो ये वाला पॉइंट नोड नहीं है अभी। नेक्स्ट, अभी ये कनेक्टेड कैसे है? अभी ये वाला जो है वो कनेक्शन कैसे है? अभी यहाँ से रेजिस्टर है, यहाँ से करंट आएगा, वही सेम करंट यहाँ से पास होगा। इसका मतलब क्या, ये दोनों रेजिस्टर सीरीज में कनेक्टेड है। सीरीज कनेक्शन में क्या होता है, ऐड होता है, तो 1.27 प्लस 1 होगा। 1.27 प्लस 1 कितना होता है, 2.27। तो इन दोनों रेजिस्टर को रिप्लेस करेंगे एक सिंगल रेजिस्टर से, तो उसको लिखते हैं यहाँ पे, इन दोनों रेजिस्टर को हम लोग अभी रिप्लेस कर रहे हैं, सिंगल रेजिस्टर से रिप्लेस कर रहे हैं, और उसकी वैल्यू लिखेंगे अभी। अभी हम लोग ने रिप्लेस किया, सिंगल रेजिस्टर यहाँ पे ड्रॉ करेंगे, जिसकी वैल्यू कितनी होगी, उसकी वैल्यू होगी 2.27 ओम, 2.27 ओम, क्योंकि 1 ओम का रेजिस्टर और जो सीरीज में कनेक्टेड था उनको ऐड किया तो इसकी वैल्यू हुई 2.27 ओम। अभी ये जो रेजिस्टर है, ये दो रेजिस्टर बचे हैं, इसकी वैल्यू कितनी होगी, ये रेजिस्टर कैसे कनेक्टेड है? ये रेजिस्टर अभी पैरेलल में कनेक्टेड है क्योंकि यहाँ से करंट आ रहा है, करंट यहाँ पे भी डिवाइड हो रहा है, करंट यहाँ पे भी डिवाइड हो रहा है। इसका मतलब क्या, ये दोनों रेजिस्टर पैरेलल कनेक्शन में है। पैरेलल कनेक्शन का फॉर्मूला क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन अपॉन एडिशन। तो अभी हम लोग इसको यहाँ पे लिखते हैं, तो यहाँ पे लिखते हैं टू, टू ओम वाला रेजिस्टर और ये 2.27 ओम वाला रेजिस्टर पैरेलल में कनेक्टेड है, 2 ओम पैरेलल टू 2.27 ओम। तो इसका आंसर क्या आएगा, multiplication upon addition, 2 into 2.27 divide by 2 plus 2.27। अभी इसका आंसर कैलकुलेटर में हम लोग कैलकुलेट करेंगे। कैलसी में पुट करने के बाद इसका जो आंसर आएगा वो आएगा 1.06 ओम। तो ये है, इन दो रेजिस्टर को हम लोग रिप्लेस करेंगे एक सिंगल रेजिस्टर से जिसकी वैल्यू होगी 1.06 ओम। लेकिन अपने को फाइनल सोल्यूशन में करंट कैलकुलेट करना है। तो सबसे फर्स्ट ये वाला यहाँ पे ड्रॉ करते हैं, ये जो वोल्टेज सोर्स है सबसे फर्स्ट इसको ड्रॉ करते हैं यहाँ पे।
ये है अपना ऊपर वाला पॉजिटिव है, बड़ा टर्मिनल, नीचे वाला नेगेटिव, और एक ही ये आएगा। इन दो रेजिस्टर को रिप्लेस करके हम लोग सिंगल रेजिस्टर से रिप्लेस कर रहे हैं, तो सिंगल रेजिस्टर आएगा दो रेजिस्टर को रिप्लेस करके, तो ये है। और इस रेजिस्टर की वैल्यू कितनी होगी, 1.06 ओम, तो उसको लिखेंगे यहाँ पे 1.06 ओम। नेक्स्ट, अभी यहाँ पे जो ये वोल्टेज सोर्स है इसकी वैल्यू कितनी है, 30 ओम, तो उसको लिखेंगे यहाँ पे 30 वोल्ट इसकी वैल्यू है वोल्टेज सोर्स की। नेक्स्ट, अभी करंट, यहाँ पे जो करंट आए है ये वाला है, यहाँ पे करंट आए, उस करंट को यहाँ पे ड्रॉ करेंगे, ये है अपना करंट आए। और अपने को कैलकुलेशन क्या करना है, इसी करंट का कैलकुलेशन करना है क्वेश्चन में। Find current I in the circuit, पूरा सर्किट अपने पास ये बचा है, यहाँ पे एक वोल्टेज सोर्स है, एक रेजिस्टर है और एक करंट है, सिंगल करंट है। तो हम लोग ओम्स लॉ यहाँ पे यूज कर सकते हैं। ओम्स लॉ क्या होता है, V, V is equal to I into R, यह होता है Ohm's law, V is equal to I into R. अभी इस सर्किट का टोटल रेजिस्टेंस हम लोग ने कैलकुलेट किया है, जो पूरा था टोटल रेजिस्टेंस अपने को 1.06 ओम मिला, और अपने को कैलकुलेट करना है अभी करंट, वोल्टेज अपॉन रेजिस्टर करेंगे तो आई, आई अपने को कैलकुलेट करना है इक्वल टू आई आएगा V upon R, V upon R, और वोल्टेज कितना है, वोल्टेज है यहाँ पे 30 वोल्ट, तो उसको लिखेंगे यहाँ पे 30 वोल्ट का वोल्टेज है, divide by resistance, total resistance है 1.06 ओम, तो उसको यहाँ पे लिखेंगे 1.06 ओम। तो ये है अपना टोटल रेजिस्टेंस। अभी इसको कैल्सी में पुट करेंगे, कैल्सी में पुट करने के बाद जो आंसर आएगा अपने को वो आंसर हम लोग यहाँ पे लिखेंगे, और कैल्सी में पुट करने के बाद अपने को आंसर आएगा 28.3, 28.3 एम्पियर, ये करंट का यूनिट है। और ये है अपना फाइनल आंसर। सर्किट में अपने को पूछा था कि find current I in the circuit, तो इस सर्किट में जो करंट मिला अपने को वो है 28.3 एम्पियर।